नमस्कार मैं सनत कुमार पांडे व्याख्याता इलेक्ट्रोनिक्स इंजिनरी गवर्मेंट पॉलिटेक्निक लखनौ नेटवर्थ फिल्टर्स एंड ट्रांस्मिशन लाइन की इस वीडियो सिंख्ला में एक बार फिर से आप सब का स्वागत करता हूं आज के लेक्ट्रानिक्टर से हम लोग यूनीट 3 जो कि फिलटर के बेज्ट है उसकी चर्चा करेंगे और इसदुनिट का यह लेक्ट्र नमबर 4 है तो आज के लेक्चर में जो हम लोग topics basically discuss करेंगे उसमें crystal filters होंगे जिसमें crystal filters and its equivalent circuit is special properties of the piezoelectric filters and their use फिर उसके बाद हम लोग active filters देखेंगे active filters में basic concepts of active filters and their comparison with passive filter तो आईए start करते हैं आज का lecture तो सबसे पहले तो वही basic question की filter क्या है तो जैसा हम ने बताया था कि filter is a frequency selective circuit ठीक है और यह frequency के बिहाब पे वो signal को select करना reject करना pass करना stop करना यह सारी प्रक्रिया को अंजाम देता है ठीक है तो basically का जब भी हम discussion करते हैं तो जो भी इससे related concept है वह basically क्या है frequency dependent concepts होंगे ठीक है तो आईए start करते हैं हम लोग crystal filters तो crystal filters के बारे में जो basic question है कि what is crystal filters होते क्या है यह तो crystal filters incorporates crystals as highly selective tuned circuit in the filter network कोई filter network है उसमें कोई एक ऐसा जो है वो element लगा हो वो जो क्या है highly selective tuned circuit ठीक है इसमें क्या है कि basically जो है कुछ ऐसे crystal design किये जाते हैं जिनकी हर्प से हम circuit में को और ज्यादा ट्यून कर सकते हैं ठीक है इनकी जो frequency characteristic है उसके nature के कारण तो ऐसे crystal जिनमें हम लोग जो है वो highly selective crystal यूज करते हैं वो हमें crystal filters के नाम से हमने जानते हैं कुश्चिन उठता है कि crystal filters की जरुद क्यों पड़ी जब हमारे पास passive में बहुत सारे filters थे जैसे RC का यूज करके LCR का यूज करके हम लोगोंने different type के filter design किये थे पिश्री lectures में तो basically इनकी जरुद क्यों पड़ी तो crystal filters consumes zero DC power ठीक है चुकि उस में register और capture ऐसी चीज़ें अप्लेवल थी जिनके तुरू जो है वो रिजिस्टर के तुरू जो है वो power dissipation हो रहा था radiation हो रहा था crystal था जब कैस्टर था तो कैस्टर अपने को चार्ज करने में power यूज कर रहा होगा but in case of the crystal filters चुकि इसमें ऐसी कोई elements नहीं होते हैं ठीक है इसलिए यह zero DC power और less cost इनकी cost भी कम होती है can have small signal losses ठीक है while being extremely selective and almost possible to overload ठीक है इसमें कोई overload की संभावना नहीं होती है overload almost impossible होता है और दूसरा क्या है जो सबसे बड़ी characteristic इसकी यह है कि इसकी जो है zero DC power consume करता है less cost है इसकी ठीक है can have small signal losses while being extremely selective सबसे जो main quality है कि इसमें frequency जो selectivity हो बड़ी sharp है ठीक है तक हम लोग जो crystal पड़ रहे थे उसमें आप डाइग्राम जब देख रहे थे तो क्या था उसका करेक्टरिस्टिक जो actual diagram होता था उसमें basically अगर हम low pass की बात करते थे तो pass band के अलावा भी हमारा signal क्या होता था कुछ portion इसका pass हो जाता था ठीक है जो कि किसी filters के point of view से जो है वह अच्छा नहीं माना जाएगा और in case of the crystal filters की हम बात करें तो इसमें basically जो आपका यह nature होगा वो कुछ हग तक उसमें sharpness होगी ठीक है तो इसी लिए हम करें extremely selective भी है भी अराइस का अब next question जो इसमें है कि crystal filters की जरुरत क्यों पड़ी और types of crystal filters की हम लोग बात करें तो band pass, band reject and notch filters are popular in using crystals for designing ठीक है single crystal filter, half lattice crystal filters and ladder crystal filters तो अब इनको डाइग्राम से हम लोग समझते हैं एक एक करके कि single filters crystal filters क्या है कि basically इनके डाइग्राम में आप देखिए तो इसमें क्या है कि एक पी जो crystal use होकर इस filter का निर्माड किया गया है इसलिए हम ऐसे filters को क्या कहते हैं single crystal filters ठीक है this type of RF filters was developed in 1930 used in early receivers dating from before the 1960 but is rarely used today ठीक है आज कल हम इसे नहीं उस कर रहे हैं its response is asymmetric it is too narrow of most applications having a bandwidth of the 100 hertz or less ठीक है 100 hertz से उपर के frequency के लिए हम लोग इसको नहीं यूज कर पाते symmetric here is filter using single crystal ठीक है तो single crystal इसमें यूज होता है इसलिए इसका नाम क्या है single crystal filter variable capture in the circuit is used to compensate for the parasitic capacitance in the crystal ठीक है parallel में किसके अपने जो हमारा crystal filter है उसके ठीक है तो इसमें अगर हम second type का जो हमारा filter है उसकी बात करें half lattice type तो half lattice type में basically क्या है कि half lattice type जो हमारा crystal है basically आप इसमें देखिए कि दोनों side में जहां आप लोग parasitic capacitance को remove करने के लिए आप filter variable capture यूज कर रहे थे उसके जगह हमने क्या किया कि यहां पर एक crystal filters को introduce कर दिया और इस तरीके से जो इसका impedance का response है वो as compared to जो हमारा पिछला filter हम लोगों ने देखा था उसके comparison में यह कुछ improved divergence हो करेगा ठीक है तो इस तरीके से जो हमारा half lattice filter है इसकी जो impedance और frequency characteristic है as compared to the single crystal filters की बात करें तो कुछ improved होगी due to the इसमें बैसिकली damped oxalations की संभावना होगी चुकि इसमें हमने दो crystal यूज कर सकते हैं और इसकी और characteristic अभी आगे के लिक्टर में हम लोग लिक्टर में हम लोग देखेंगे ठीक है फिर crystal ladle filters की बात करें तो crystal ladder ladder basically क्या होता है जब हम circuit में एक cascading के format में कई सारे elements connect कर देते हैं तो crystal ladder filters की अगर हम बात करें तो इसके डाइग्राम में आप देखें कि basically है क्या कि capstone को हम लोग shunt में connect किये हैं और उसके पैलल में क्या है कि crystal capstone को जो है हमने आपर crystal filters को connect कर रखा है ठीक है और तो basically जो ध्यान देना है आपको कि जो shunt line है हमारी shunt line में basically क्या है crystal filters connected है और जो series line है आपकी वहां आपका basically क्या है crystal filters connected है और ऐसे structure को हम लोग किस नाम से जानते है crystal ladder filter ठीक है एक single unit को लेके जैसे माल लीजे यह आपका single unit को इसको आपने कई सारे use करके एक ladder का निर्माण कर रखा है ठीक है इसलिए हम लोग इसको crystal ladder filter के नाम से जानते हैं ठीक है अब इसकी characteristic की बात करें तो for many years the half lattice filters was possibly the most popular format used for the crystal filters more recently the ladder topology has gained considerable acceptance in this form of crystal passband filter all the resonators have the same frequency जितने भी इसमें resonator circuit बनेंगे सभी क्या है एक single frequency पर कार कर रहे है इन resonator coupling is provided by the characters placed between the resonator with the other termination connected to earth ठीक है symmetric diagram आपके सामने है letter का ठीक है तो structure देखके आप पहचान सकते हैं और इसमें objective question अगर आया तो इसके structure से भी आप इसको पहचानेंगे और main इसमें आपको ध्यान लखना है कि क्या है series में हमने crystal crystal filters यूज कर रखे हैं और जो हमारा shunt है circuit है उसमें हम लोगोंने character यूज कर रखा है ठीक है advantages और इसके disadvantages की बात करें तो बहुत सारे advantages disadvantages हैं मतलब अगर हम comparison की बात करें तो जो आपने अभी अभी तक conventional filter पढ़े थे चाहे high pass low pass कई type के M derived filter constant K filters को उसमें क्या है कि basically कि हम लोग अभी तक passive element जो थे उनका यूज करके मतलब register capacitor और inductor का यूज करके हम लोग character की design कर रहे थे बट यहां पर क्या है हम crystal का यूज करके वो filter को design कर रहे हैं चुकि crystal किसी particular frequency पे बहुत accurately work कर रहा है इसलिए हम लोग इसको crystal filters के नाम से जानते हैं ठीक है अब इसके advantages क्या है तो सबसे बड़ा जो इसका advantages कि इसका जो Q factor होता है वो बहुत हाई होता है ठीक है उसकी जो activity है उसका जो performance है उसके बहुत effect नहीं पड़ता है temperature range वगरा है minus 45 से plus 85 degree centigrade तक कार कर सकता है aging जो है वो narrow and intermediate band crystal filter is almost basically है क्या कि जो temperature और pressure या हम aging से related concept की बात करें तो इन सभी में जो हमारा crystal filters होता है उसकी performance अच्छी होती है ठीक है this makes crystal filters ideally suited for the phase match application चुकि इसकी frequency जो है star-paging है इसलिए हम कह सकते हैं कि इसके लिए phase match application के लिए best है ठीक है because of high q values available from the crystals ठीक है very narrow and very selective filters can be made ठीक है चुकि इसका q value क्या है बहुत high होता है इसलिए हम इससे selective filters की दबदरुत होती है तो हम basically crystal filters को जो है वो prefer करते हैं ठीक है कुछ इसके और advantages disadvantages की बात करें तो advantages of the crystal filters में इसकी bandwidth narrow bandwidth जैसे 0.001% are routinely produced है मतलब कहने का है कि basically हम narrow bandwidth के लिए इस type filters को क्या करते हैं prefer करते हैं इसकी value पे अभी हम नहीं जाते हैं हमने mathematical value के वाला show करने के लिए लिए है लेकिन जो आपको समझना है कि narrow bandwidth के लिए इसको हम लोग prefer करते हैं ठीक है और इसमें filter with shape factor होता है crystal का और इसके लिए एंड नॉन लीनियर drive level response ठीक है क्या होता है इस प्यूरियस रिस्पांस आप देयार इन इन हार्मोनिकली रिलेटेड ठीक है चुकि इसमें basically क्या है कि रिजुनेंस की possibility होती है तो वहां क्या है कि इन हार्मोनिकली बहुत सारे response generate हो सकते हैं और वो सारे multiple क्या होंगे इसका जो crystal की frequency होगी उसका ठीक है तो modes of vibrations in the crystal जो इसके spurious responses है are caused by in harmonically related modes of vibration in the crystal they appear in the filter as narrow response that degrade whether band they appear in ठीक है तो कुछ इसके disadvantages भी है उसमें आपको याद रखना है objective point of view से की furious response and non-linear and drive level response इसकी disadvantages है ठीक है अब इसमें अगर हम आगे बात करें तो crystal filters के हमारे हमारे पास जो example है उसमें पीजो electric crystal है जो आपके syllabus में भी है तो पीजो क्रिस्टल होते क्या है कि certain crystalline materials namely जैसे Russell salt हो गया Quast हो गया Termaline हो गया it exhibit the piezoelectric effect क्या होता है piezoelectric effect when we apply an AC voltage across them they vibrate at a frequency that of the applied voltage ठीक है जब इन crystals के terminal पे हम लोग ठीक है वो क्या करें कि जैसे हमारा कोई piezoelectric crystal है और इस piezoelectric crystal के terminal पे हम लोग कोई voltage apply कर दें तो होता क्या है कि इसका जो crystals है उसमें क्या होगा इस crystal में oxalations vibrations start हो जाएंगे molecular oxalations start हो जाएंगे और वो oxalations किसके बराबर होंगे जो भी आप इसके across जो है वो voltage source apply करेंगे उसकी frequency के बराबर हो जाएंगे ठीक है तो हम इसकी दूसरी characteristic है कि when they are compressed are placed under the mechanical strain to vibrate जब इसके उपर crystal के उपर हम अगर pressure apply कर दें दोनों साइट से कोई force लगा दें तब भी इसमें क्या होता है कि vibrations create हो जाते है और इसके around जो क्या होता है voltage generate हो जाता है दे प्रिड्यूज ठीक है दे प्रिड्यूज एन AC voltage across it ठीक है तो पीजो इलेक्ट्रिक किस्टल की दो characteristics हम लोगों ने कौन कौन सी देखी अगर इसके around हम कोई voltage connect करते हैं तो इसमें molecular vibrations start हो जाते हैं और उनकी vibrations की जो frequency होगी जो voltage source हम connect कर रहे होंगे वो लगभग उस frequency के vibrations हो रहे होंगे दूसरा जब हम पीजो इलेक्ट्रिक क्रिस्टल के across कोई force apply कर देते हैं तब भी क्या होगा कि force apply करने में भी इनके जो है molecular vibrations होंगे और जो हमारा circuit है उसके एक राज एक AC voltage create हो जाएगा तो क्या जो है यह एक electricity का source भी हो सकता है ठीक है तो आप लोग अपने जो electric watch use करते हैं उसमें क्या है पीजो इलेक्ट्रिक किस्टल लगा होता है इसलिए आप जो है आपकी voltage generate करने है ठीक है और इसमें हम पीजो इलेक्ट्रिक किस्टल की अगर बात करें ठीक है तो such crystals which exhibits piezo electric effect are known as the piezo electric crystals of the various piezo electric crystals the most commonly used is the quaz crystal quaz crystal जो है बहुत popular जो है piezo electric crystal होता है ठीक है this is because it is an inexpensive and radially available in the nature ठीक है यह nature में easily available है और चुकि जो है इसकी कुछ अपनी qualities है ठीक है तो जब nature में easily available है तो सस्ता भी है ठीक है इसलिए हम इसको prefer करते हैं लेकिन objective point आप दूसरे आपको ध्यान रखना है कि कौन-कौन से material में जो पीजो electric effect पाए जाते हैं अगर ऐसा कभी question आता है तो आप उसमें कह सकते हैं कि रॉसल साट crystal हो गया ठीक है यह तो इन crystal के around हम voltage connect करें तो इसमें vibrations होने लगेंगे around हम pressure connect करें ठीक है जैसे इस पे pressure apply करें तब ही इसमें क्या है कि vibrations create होंगे और इसमें AC voltage generate हो जाएगा तो इस ठीक है पीज़ो इलेक्ट्रिक फिल्टर्स की अगर हम बात करें तो ऐसे फिल्टर्स जिसमें जो है वो पीज़ो electric crystal का use किया गया हो जैसे कैस्टर आपने देखा होगा और कैस्टर के बीच में हम जो है वो पीज़ो इलेक्ट्रिक मेटेरियल रिप्लेस कर दें प्लेम में प्लेस कर दें ठीक है तो ऐसे क्रिस्टल हमारे जो है वो पीज़ो electric crystal होंगे तो क्वाज किस्टल आर जेनरली यूज़ इन दे क्रिस्टल ऑक्सलेटर बिकॉज आप दियर ग्रेट अगर हम इसकी फ्रिक्वेंसी की बात करें जो हमारा पीज़ो एलेक्रिक क्रिस्टल को यूज़ करके जो हमारा filter design किया गया ठीक है तो उसकी frequency कि अगर हम बात करें तो each crystal has a natural frequency like pendulum ठीक है the natural frequency f of a crystal is given by f is equal to k by t ठीक है यह आपका formula है जो इसका frequency जो है value हमें बताएगा अब इसमें k क्या है कि where k is the constant that depends upon the cuts and t is the thickness of the crystal ठीक है मतलब कितने cuts है हमारे crystal पे उसके directly proportional है यह frequency और जो हमारे thickness है उस crystal की उसके क्या है inversely proportional है तो हम लोग कह सकते हैं the frequency f is inversely proportional to the crystal thickness the thinner the crystal the greater is its natural frequency and yc वर्षा ठीक है तो इसमें जो आपकी crystal की frequency है वो किस पर depend कर रही है thickness के inversely proportional है और जो number आप cuts है के जिससे को हम represent कर रहे है ठीक है it is a constant it depends on the cuts ठीक है तो दो चीजों पर आपके frequency depend कर रही है ठीक है और बेसिक आपको यहाँ याद रखना है कि it is inversely proportional to the thickness ठीक है टीक है यह inversely proportional है अब इसमें आगे हम बात करते हैं प्रिक्वेंसी के बाद जो है अब इसकी analysis की हम बात करें ठीक है जो हमारा पीजो इलेक्ट्रिक filter है उस पीजो इलेक्ट्रिक filter बैसिकलिए आपको समझ में आ गया होगा कि पीजो इलेक्ट्रिक material का यूज करके जब हम लोग filters करते हैं तो इसको पीजो में की बात करें ठीक है विरृकिंग विथ क्वाट्स के सच्बाए मैं कैसे वर्प करता है तो इन आड़र तु यूज कृस्टलिंन जो मैंने बताया कि कैस्टर की टू मेटल प्लेट्स होंगी उनके बीच में इसको प्लेस कर दिया जाएगा पीजो इलेक्ट्रिक मटेरियल को तो एरेंग्मेंट फॉर्म्स एक अच्टर विथ एक क्रिस्टल ऐज डाइलेक्ट्रिक जैसा कि आप लोग एक यह प्लेस करते हैं वैसे ही पीजो इलेक्ट्रिक मटेलियर हम क्या है कि उस कैस्टर की बीच में प्लेस कर दें तो जो हमारा फॉर्मेशन होगा जो इस्ट्रक्चर बनेगा यह पीजो इलेक्ट्रिक फिल्टर ठीक है इसमें रिजनेंस की भी संभावना है और रिजनेंस का होता है जब हमारी फ्रिक्वेंसी किसी से मैच हो जाए ठीक है जैसे आप लोग दो फ्रेंड हैं और आप दोनों दो फ्रेंड के बीच में जो है बातचीत में जो है आपको सबसे अच्छा जो है वो आपका प्रफुलित होते हैं जब दोनों के विचार, आचार विचार दोनों मैच कर रहे होते हैं, तो friendship की bonding क्या होती है, strong होती है, तो यहीं पे अगर हम पी जो electric filters के reference में बात करें, तो जब हमारे filter की जो frequency है, frequency का मतलब क्या है, जो depend कर रही है उसकी thickness पे और T value पे, तो है basically क्या है, कि जब हमारा filter का, जो crystal की frequency है, वो apply की गए voltage की frequency से अगर मैच कर जाएगा, तो उस समय क्या हो रहा होगा, कि हमारा resonance की condition है, ठीक है, जब internal frequency, applied frequency से मैच कर जाएगी, तो resonance हो जाएगी, और resonance हो जाएगी, तो बस वही, जैसे आपके front से, जब आचार विचार मैच कर जाता है, तो आप लोग उस पल को enjoy कर रहे होते हैं, ठीक है, तो उसी तरीके से क्या होगा, vibrations create हो गए, और vibrations जों क्या होगा, maximum value के होगा, ठीक है, maximum value के होगा, ठीक है, maximum value के हो जो frequency है, selective frequency, उसके हम इस पर sharpness provide कर सकते हैं, और ये हम इसको frequency selective crystal की तरह, filter की तरह use कर सकते हैं, ठीक है, अब पीजो electric filters की हम अगर equivalent circuit की बात करें, तो कैसे इसमें working होती है, ठीक है, इस natural frequency is almost constant, जैसा कि आपने देखा था कि basically वो उसके thickness पर depend करती है, अगर एक बार हमने जो है filter को जो है, thickness को जो है, वो डिजान, डिफाइन कर दिया, ठीक है, तो क्या होगा, इसकी frequency क्या हो जाएगी, fix हो जाएगी, ठीक है, और वो frequency apply किये गए, voltage से अगर match कर जाएगी, तो क्या हो जाएगा, resonance हो जाएगा, ठीक है, the effect of temperature can be controlled by mounting the crystal in the temperature controlled oven as in the radio and television transmitters, ठीक है, ये basically radio and television transmitters में भी योज होते हैं, वहाँ हम इसको जो है, वो temperature controlled oven में रखते हैं, ताकि इसका जो है, बहुत temperature का variation नहों पाए, फिर हद तक जो है, इसमें temperature का effect कम ही रहता है, लेकिन तब भी जो है, जैसे जैसे चुकि इसका जो physical characteristic है, basically जो mechanical characteristic है, इसका thickness हो गया, ठीक है, hardness है, उन पर ब temperature dependent भी होती है, तो हमें temperature जहां तक हो सके, इसका क्या है, वो fix रखना हो, ठीक है, फिर अगर हम इसी में equivalent circuit की बात करें, तो equivalent circuit अगर, जो इसका अगर हम design करेंगे, तो क्या है, although crystal has electromagnetic resonance, we can represent the crystal action by an equivalent electric circuit, जैसा कैस्टर की analysis आप लोग करते हैं, कुछ उसी तरीके से हम लोग जो है वो इस piezoelectric filters की भी analysis कर सकते हैं, when the crystal is not vibrating, it is equivalent to the capstan, जो जो जिस कैस्टर में हमने dielectric के जगा इसको रखा है, उसके capstan के बराबर इसकी value होगी, ठीक है, because it has two metal plates separated by the dielectric action in the figure, this capstan is known as the mounting capstan, ठीक है, कब जब हमारा crystal में कोई vibrations नहीं हो रहा हो, मतलब उसके अंदर ना कोई voltage apply किया हो गया हो, ना pressure apply किया गया हो, तो जो इसकी value होगी, कैस्टर की, जिस कैस्टर में आप इसको replace किये होंगे, उसी कैस्टर के बराबर होगी उसकी value, और उसको हम किस नाम से जानते हैं, mounting कैस्टर, तो कभी भी आप से पीजो कैस्टर में, कभी interview में, या कहीं examination में आपको इस तरह के question मिल जाए कि, what do you mean by mounting capacitance in piezoelectric filter, या mounting capacitance कहाँ पाया जाता है, तो आपको ध्यान अटना है कि ये piezoelectric crystal में किये characteristic होती है, mounting capacitance की, और वहाँ आप लोग सही answer tick करेंगे, ठीक है, फिर इसी में अगर हम लोग बात करें, कि इसके equivalent circuit की, तो basically क्या है कि, जो हमारा piezo crystal होता है, उसमें capacitance है, और उसके अंदर क्या है, dielectric की जगाँ piezoelectric crystal है, तो हम लोग जो piezoelectric crystal है, उसको हम लोग LRC के combination से represent कर सकते हैं, ठीक है, LRC का एक series combination होगा, जिसमें एक inductor, एक register और एक capacitor series में connected होंगे, और इसके crumb में हम इसके parallel में एक वही mounting capacitance की value का capacitor इसके parallel में लगा देंगे, तो इस हिसाब से जो यह हमारा पूरा effective यह circuit design हुआ, यह आपका circuit जो है, वो piezoelectric crystal का performance देगा, ठीक है, piezoelectric filter है, उसकी हम लोग mathematical analysis अगर करेंगे, तो हम इसी equivalent circuit का use करेंगे, जिसमें capacitance parallel में होगा, और आपका उसकी जो value होगी, वो किसके mounting capacitance के बराबर होगी, और series में क्या लगा होगा, series में आपस में L, R और C connected होगी है, ठीक है, तो इस तरह ही किसे आपने देखा, कि कैसे आपका piezoelectric filter हम लोग design करते हैं, ठीक है, फिर इसी में हम लोग आगे बात करते हैं, कि इसी unit का जो next part है आपका, वो active filters पे based है, तो active filters क्या होते हैं, कि basically वो filter जिसमें हम basically कुछ ऐसे elements यूज़ करें, जो हमारे signal को amplify करने की characteristic रखते हों, जैसे op amps होते हैं, ठीक है, तो इसमें inductor आपको basically नहीं मिलेगा, ठीक है, जब भी हम किसी भी active filters की बात करेंगे, तो सबसे इसको पहचानने में easy क्या होना चाहिए, कि उस circuit में कोई inductor नहीं use हो रहा होगा, तो ऐसे जो फिल्टर जो है, वो active filters हो सकते हैं, और it's made up of the op amps, register or capster के use करके बनाया जाता है, generally much easier to design, इनका design easy होता है, compared to passive filters and any other filter, high input impedance prevent excessive loading of the driving sources, ठीक है, the low output impedance prevents the filters from being affected by the load, ठीक है, loading effect इसमें कम होता है, ठीक है, at high frequencies is limited by the gain bandwidth of the operational amplifier use कर रहे हैं, उसके हिसाब से manage किया जाएगा, easy to adjust over the wide frequency range without altering the design response, ठीक है, इनको handle करना भी easy होता है, ठीक है, अब इसके हम circuit के बारे में बात करें, अगर active filters के, तो हमारे सामने बहुत सारे filters की design है, जिसमें active single pole low pass filter, basically ये low pass filters हैं, जिनको हमने op-amp और register caster का use करके design किया है, ठीक है, तो basically हम इसके cut-off frequency की बात करें, तो fc is equal to 1 upon 2 pi r1 c1, जहां r1 क्या है आपका, जो register आपने का connected है, और c1 क्या है, जो caster connected है, ठीक है, इसी तरह से इसका जो gain कितना हो रहा है, उसकी value अगर निकालने तो r2 upon r1 plus 1 होगा, r2 क्या है, जो आपने shunting register use किया होगा, ठीक है, उसकी value होगी, ठीक है, इसी तरह किसे अगर हम इसकी, जो है वो shunting वाली के, जो हमारी circuit है, यहां तो short है, यहां shunt में अगर register है, तो हम इसमें क्या देखें कि, जो bypass आपने use किया है, bridge shape में, अगर उस circuit का, जो है, वो frequency calculate करें, तो fc is equal to 1 upon 2 pi r3 c1, ठीक है, ध्यान रखना है कि, जब हम लोग इसकी cut-off frequency को calculate करना हो, तो इस portion में जो भी register का answer लगा होता है, उनका multiplication होता है, denominator में, ठीक है, और जब इसकी average की बात करते हैं, तो जो आपने यहां पर connect कर रखता है, bridge में, यह register और इसके साथ में, जो ground किया हुआ register है, उन दोनों का क्या होता है, ratio होता है, plus 1, ठीक है, तो इस तरीके से, जो है हम लोगों ने, अब इसमें inverting और non-inverting इन सब कीजों का भी concept होता है, तो जब आप इसको op-amp पढ़ेंगे अपने syllabus में तो समझ पाएंगे कि कैसे non-inverting, कैसे inverting, जो है वो op-amp design होते हैं, यहीं मगर inverting with voltage, inverting जो हमारा op-amp है, filter, ठीक है, उसके अगर gain की बात करें, तो inverting के place में, जो voltage gain AB है, वो क्या हो जाएगा, minus R2 upon I1, और यहां frequency हो जाएगी Fc is equal to 1 upon 2 pi R2 C1, जहां R2 आपका यहीं जो आपने shunt में जो आपने लगा रखा है, register, और C1 आपका जो कैसे आपने लगा रखा है, तो non-inverting और inverting इसमें दो case होते हैं, non-inverting और inverting दोनों की आपको cut-off frequency का formula और voltage gain का formula याद होना चाहिए, objective examination में, competition में, यहीं सब question होंगे, जो आपको other candidates से जो है, वो lead दिलाएंगे, ठीक है, तो इन सब चीजों को आप लोग पढ़ते हुए आगे बढ़िए, और formula को आप एक copy बना लिजे, formula की उसमें note करते चलिए, ठीक है, ताकि important कीजे और उसकी conditions और formula आपको पता रहे हैं, ठीक है, फिर वहीं पे यह आपका जो है, एक example है, active second order low pass filter का, ठीक है, इसमें भी वही concept है, इसकी cut-off frequency अगर calculate करेंगे, तो 1 upon 2 pi under root R1 R2 into C1 C2, और यहां पर R1 R2 दोनो register हैं, और C1 C2 दोनो characters हैं, ठीक है, in second order filter, the circuit voltage gain and the cut-off frequency are the same with first order filter, except that the filter response drop faster with 40 db decade, compares with first order in the 20 db decade, basically इसमें यह characteristic है कि कब जो है second order और first order की जो cut-off frequency बराबर होगी, जब हम बोल हैं कि जो response का drop हो, वो 40 db से faster हो, ठीक है, और compares with first order in 20 db, ठीक है, अगर इसको 20 db से compare कर रहे हो, तो कितना 20 db particle हो, ठीक है, तो basically यह इसकी थोड़ा सा critical specifications है, इससे हमें confused नहीं होना है, ठीक है, basic हमें idea क्या होना चाहिए, कि हम op amp और register और capture करके, कैसे inverting और non-inverting, जो है, filter design करते हैं, तो चाहिए आपका first order filter हो, second order filter हो, low pass हो, या high pass हो, तो आपके सामने जो diagram में आपको filter दिख रहा है, that is a active single pole high pass filter, तो high pass filter में सेम वही, जो हम लोगों होने अभी देखा कि non-inverting में इसका जो average gain है, voltage gain है, 1 है, और cut-off इसकी frequency 1 upon 2 pi r1 c1 है, और वहीं इसका हम non-inverting का देखें, तो जो है, इसका voltage gain r2 upon r1 plus 1 है, and cut-off frequency fc is equal to 1 upon 2 pi r3 c1 है, इसमें आपको देखना सिर्फ इतना है, कि इसमें आर्थी, मतलब जो register और capture use कर रहे हैं, तो basically जहां पर आप लोग basically voltage apply कर रहे हैं, source apply कर रहे हैं, उससे जो gapster और register connect है, हम उसको में लेते हैं, कहां पर, जब हम लोग frequency measure कर रहे होते हैं, कि आप frequency calculate करते हैं, और जो इसमें आपने grounds के थ्रू जो है, ये connect कर रहे हैं, register, इसको हम काउंट करते हैं, जब हम लोग voltage gain ले रहे होते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, तो इस तरीके से हमने inverting, non-inverting के लिए current gate और voltage gain को जो है, वो calculate किया, ठीक है, तो आज के lecture में हम लोगों ने basically बहुत सारी useful चीजे देखी, active filters में, और active filter से पहले जो है, हम लोग जो है, वो crystal के बारे में जो है, वो दूसरा डाइग्राम है, जो आप देख पा रहे हैं, एक स्ट्रींग पर, ठीक है, तो है क्या कुल मिला के हमको कटाफ frequency calculate करना है, और voltage gain calculate करना है, हर configuration का अपना अलग-अलग expression है, कटाफ frequency और voltage gain को measure करने की, ठीक है, तो आज के lecture में basically हम लोग यही तक रखते हैं, और आज के यह लेक्चर में हम लोगों ने बहुत concept सीखे, जिसमें सबसे पहले हम लोगों ने crystal filter देखा, फिर piezoelectric material क्या होते हैं, फिर piezoelectric filters क्या होते हैं, फिर active filters क्या होते हैं, और active filters कैसे जो है, वो caster और register का use करके design किये जाते हैं, with the help of the operational amplifiers, और यहाँ पर एक important चीज हम लोगों न नहीं पाया जाता है, जो आपको याद रखना की जरूरत है, ठीक है, तो आज के lecture में हम लोग यहीं तक रखते हैं, ने लोगों कुछ और important concept discuss करेंगे, thank you.